परथम कईसें होंँ अत्तो स्टॉक मार्केट निए बढ़ेल नो चाहिक सोंऴ दू किक अघाए ऐनको पोरना थीटषें यह सेक्टर टाके मेंली चूज कोड़ार सब चे बोरो कारण होच्छे ए सेक्टर टार पोटेंशियल जोदी आमें इस बैक्गराउंड तो एकदू में बिलाउं कोड़ी ना जेटो को कोर्भो जेटो कोचे पूरुपर एक्सपिरेंस दिये कोनो एडुकेशनल बैक्गराउंड आमार एदिके नॉइ जोदी तुमादेर जानता है जाना जाना रोधिकार आछे तो आमें डिपलोमा कोड़ी शार्भी इंजिनियेडिंग ने एबां बिटेक कोड़ी ची कम्पीटर साइन्स है यह थेके बेसी कोनों आमार एडुकेशनल बैक्गराउंड नहीं जोदी आ पांज बशुद्धर आमीं स्टाक मार्केटे आची जोदी जोदी आमा मने हांचे जे जीनिस गूल आमीं अन्तो तो सिखे ची जे गोलो बुझी ची शे गोलो दोमादे शाते शेयर करा एबां खुब सहज एक्टा पद्धोती होलो जे एक एफोडेबल प्राइस जे जाते तोमरा शेटाके निते पारो कोर्स ताके स्टाक मार्केटेर एकड़म बेसिक्स थेके एडवांस कॉंसेट तोमादे के शेखाते पारी कारण पांच बच्वेर आमीं जेटो को एक्स्पिरेंस कोरी ची स्टाक मार्केटेर अनेक धोरने स्कैम चोले बिभीना टाइफ फ्रॉड होई जेहे तो एई शेक्टाटे चौले जाते तादे विशी प्रफिट होई शेहीं चेह बही तारा चौले उप बिभीसली तो से जुन्न आमीं चायी शीजे तोमरा जाते भूल पथे ना चुले जाओ जारा स्टाक मार्केटेनों तुनको रास्ते जायी चूँ जादे और कोन औरो कम नॉलेज नहीं तारा खार आप जामों होई तुम्रा रिभीयो देबे कुनो तुमा देर पर कुनो आमा जोर नहीं किन्ता में उनुरुद कोरभ तुम्रा जारा आमार भीडियो देख चू तारा कोर्स्टा के न्याओ देखो की चौल छे कोर्स्टा तमोध थे तुमा देर को शेखावे ना छे दिख दे तुमारा निश्चीन तो थाकते परो एबां है यह तो कथा बोल्ला मुबीज ली बांगलाई बोलेची सो कोर्स्टा मेनली बेंगोली ते एबां हिंदी ते हवे इंगली से किन्दू स्कोर्स्टा हवे ना जे पोस्ट कुलो थाक मैं यह तो खुंदर जे कोथा बोल्ला मुझा बेंगोली ते बोलेची हिंदी त्यार शेटकम किछे बोल चीना बट पॉरत थे के एबार आमड़ा किन्तू मिक्स कोड़े कोथा बारता बोल्भू एबंग एखंती आक तास पॉस्टा हवे एटा जे आमार ओडियन्स जेटा का चीं कशेडा मेशा बेंगोल तिकास सिर्टे जबा मैं आप लोगों से और एक बात कहना चाहता हूं कि मैं जब हिंदी में बात करता हूं मैं बहुत अच्छी तरिके से हिंदी समझथा औढूर ठीक बोली लेता हूं बट जो मेरा ऐक्सेन्ट है तो थ्षोडरा अलग है क क्लास कोरें कि आपनी कि पूस्थ कोरें साल दानी आपनी कि इसमें अलुब बुज्द सब्सक्तों आया है अलुए है बार के वोसे क्लासेथ डेम दिया शंभभ नाई बाट येस आमी दुटो टापिक में कि अलोचा ना कोड़िए। इसके पी भी रिशयो तो एकड़ दम दौन तुम्हें किछुई जानो ना तो यू नौ नाथेंग के समय हिंदी में बात करता हूं इजी होगा सब के लिए सो मान लिजे कि मैं आपको पी समझा रहा हूं कि पी रेशियो किया होता है और पी भी रेशियो किया होता है एक्जम स्टार्टिंग में, जब आप कुछ नहीं जानते, P-E रिस्यो अब कंपेर करते हैं कि सेक्टर P-E रिस्यो क्या है, मान लिजे फॉर एक्जम्पेल Tata Motors का XR है, अभी Tata Motors का अपना P-E रिस्यो क्या है और सेक्टर का P-E क्या है, पहले हम बहु जानेंगे, मान लीजे कि Tata Motors का P-Ratio 10 और Sector का P-Ratio 40 ओके, सो हम एक बारी में बोल सकते हैं कि Tata Motors का जो CRP अंडर वैलूड है ओके, जेनुरिनली है कि नहीं वो बात में देखें कि वो fundamental analysis में आता है ठीक है, बट initially हम ये बोल सकते हैं कि हाँ, market का जो P-Ratio है उससे अगर Tata Motors का जो P-Ratio वो कम है, तो वो under held stock है अभी बात है कि P-Ratio हम निकले कैसे हैं, यह तो हमने समझे ले कि P-Ratio जितना कम होगा वो उतना अच्छा होगा बट P-Ratio निकले कैसे हैं, तो P-Ratio निकलने के लिए आपको दो चीज़े पता होनी चाहिए मार्केट कैपिटल का मतलब क्या होता है, जब आप किसी कंपणी में इन्वेस्ट करोगे, वो किसी की brokerage site हो सकता है, जिरोधा हो सकता है, ग्रो हो सकता है, सब में, आपको उपर दिख जाएगा कि कंपणी का मार्केट कैपिटलिजेशन कितना है, मान लीजे वो 2 लाग कड़ोर का है, टाटा मोडरस का, मैं एक्जम्पल दे रहा हूं, मैं परफेक्ट फिगर अभी नहीं जानता, सो मान लीजे 2 लाग कड़ोर का मार्केट कैपिटल है, उससे हम डिवाइड करेंगे, कि कं कंपणी का एनुल प्र फिट कितना है, नेट्प्र फिटी तोके, हमेने प्रोकेट कैसे निकलते हैं, बैलेंस इट ऐपको पढ़णा, आना, सब्सक्राइब, बैलेंस इट मैं आपको दिखाँगा, ओर्समे, इसも हमारे जो फैणंसेल होते हैं, चार धार होते हैं, ठीके, हमारा जो normal year calendar है वो अलग है इंडिया में हमारा जो financial year होता है वो मार्च से सुरू होता है right so हम quarter one quarter two quarter three and quarter four में कितना उनका net profit है वो पहले हिसाब करेंगे and उसके बाद total करके market capital से वो हम divide कर देंगे for example किसी company का net profit मान लीजे annual एक हज़ार रुपय है मान लीजे पूरा एकदम अर्विट्री number है सब ठीक है so मान लीजे one thousand है net profit annual और उसका market capitalization भी one thousand है one thousand क्रोर तो उसका पी कितना निकलेगा यह होका one अभी मान लीजे कि market capitalization जो है वो two thousand हो गया और profit जो है वो वहीं के वहीं है market capital कैसे बढ़ता है पहले सोचिए market capital बढ़ता है हमारे से ठीक है हम जितना पैसे डालते रहेंगे market capital बढ़ता रहेंगा तो market capital बढ़ गया thousand हो गया डबल हो गया market cap बट जो profit है वो thousand ही रहे गया तो क्या होगा पी रिस्यों टू हो जाएगा मतला पी रिस्यों बढ़ गया क्यों कि तो profitability नहीं बढ़ा बट market cap बढ़ गया अब जो है वह ultra situation अब दिखिए कि market cap जो है वो thousand ही रहे गया market cap जो है बहुत thousand है बट profitability जो है बहुत thousand से two thousand हो गया डबल हो गया ओके profitability बढ़ गया बट market capital उससाब से नहीं बढ़ा तो फिर क्या होगा पी रिस्यों से कम हो जाएगा 055 हो जाएगा तो हम बोलेंगे पी रिस्यों कम हो गया तो यह positive sign है पी रिस्यों कम हो जाना और पी रिस्यों बढ़ जाना वह एक negative sign है कि company को प्रफिट नहीं बढ़ रहा फिर भी market cap बढ़ते जा रहा है तो एक negative चीज़े हैं ओके सो ऐसे हम पी रिस्यों कैलोकुलेट करते हैं एंड पी रिस्यों मुश्किल चीज नहीं बहुत आसान सी चीज़ है पीडिस्यों का मतलब होता है कि price to book price to book ratio इसमें क्या होता है कि मान लीजे कि company का share चल रहा है अभी थाउजन तो उससे हम डिवाइट करेंगे कि उसका book value क्या है अभी book value कैसे निकालते हैं book value निकालते हैं कि उसका actual कितना price होना चाहिए मान लीजे उसका actual price होना चाहिए 300 ऑके एंड उसका actual जो market में प्रेश भी चल रहा है वो है 1400 तो उसका पीवी निकल के क्या आएगा 1400 पाई 300 अब जो निकालते है वो है सो हम बिसिकली कोसिस करते कि पीवी रेशियो जाए वो वन अगर है ठीक है कि जितना उसका market में अभी price चल रहा है उत्रहीं जो है उसका expected उसका अडिजिनल प्राइज है तो जो है उसका प्राइज ठीक है market में और वह बैलूड नहीं यह stock और पीवी रेशियो अगर वन से बढ़ता जाता है बढ़ता जाता है उसका मतलब जो है वह stock जो ऑफर वैलूड है और बाद में क्रेस कर सकता है इसको detail में हम बाद में भी course में देखेंगे यह हमने बहुत briefly explain किया और आपके जो second question था किसके लिए है so basically this is for those person who want a passive income और in a legitimate way ऐसा नहीं है कि किसी भी एरे गारे जगा आपने पैसे लगा दिए क्योंकि अभी बहुत ऐसे निकल के आ गया है financial fraud करने वाले okay so अगर आपको legitimately एक passive income generate करना है and सिर्फ passive income नहीं अगर आपके लिए आपको अगर एक you know ऐसा अगर mindset की 30 साल 40 साल 15 साल में आपके पास एक बहुत अच्छा amount रहे मोटा amount रहे है के पास जिसे कि आप कुछ सपने आपको पूड़े कर सकें ठीक आपको कोई भी बड़ा सपने हो सकते है घर लेना या और भी काम हो सकते है तो mutual fund is a very you know great option क्योंकि देखिए ना अगर आप एक salaried person है और आप हर महीने जो है वो बैंक में savings करते हैं तो वो तो आपको कुछ return देता ही नहीं अगर आपने जो है fix deposit कर दिया हम तो क्या होगा seven to eight percent return आपको मिलेगा है नहीं मैंने पहले भी बता है आपको यह पर अगर आपने 15 to eight 15 to 18 percent 20 percent आप पर अगर रिटन मिलता है mutual fund से आप एक बार calculate करके देखे compounded कि 20 साल बाद 30 साल बाद वो amount कितना होता है आपको easily गूगल पर calculator मिल जाएगा आप एसाइप calculator लेकर सर्च करें गूगल पर आपको easily मिल जाएगा तो वह एक आपको mindset रहना चाहिए कि आप asset build कर सके आपके लिए आपका जब उमर 40-45 साल हो तो आपके पास एक अच्छा asset रहे कि आप अगर चाहिए तो नौकरी छोड़ दें तो इसके लिए बहुत अच्छा option है mutual fund और mutual fund के यह आपको dimate account भी चाहिए होगा ओके से इसलिए मैं सबको recommend करता हूं कि 99 वाल कोर्स सो दिस इस फॉर आल इस कोर्स इस फॉर आल आप यह कोर्स लें डिमेट अकाउंट खोलिए stock market के basics जानिए mutual fund करना start कीजए this is a very good option and यह 18 से 20 साल के लड़के लड़के के लिए भी बहुत एक अच्छा option है मैं क्यूं क्यूं बोल आपको एक बाद सोच के देखिए 20 साल के लड़के के लिए अगर कोई investment opportunity रहेगा तो उसके लिए एक ना character build होता है कैसे character build होता है एक बहुत ही छोटा से example में आपको दोंगा मान लीजे मैं हूँ 20 साल के लड़का ठीक है stock market में invest करता हूं तो मेरा जो character build होगा और एक जो मेरा friend है जो जीता भी पैसे उसके पास आता है वो ऐसी उड़ा देता है तो उसका जो character build होगा दोनों में बहुत भड़क होगा वो character में दिखता है और क्या एक फरक आएगा जैसे कि मैं जब 20 साल में था जब भी पैसे आते थे मैं उड़ा देता था तो उसका return आज तक मुझे मिला नहीं क्योंकि वो expense हो गया बट अगर मैं 20 साल में वो investment सीख जाता है तो क्या होता कि जो मैंने पैसे वहाँ पे उड़ा दिया वो पैसे से में stock खरीद लेता वो stock मुझे कुछ ना कुछ तो return आज तक देते सो एक mindset में जो है वो change लाता है अगर आप investment स्टार्ट करते हैं मैंने मैं सुझता हूं आज भी कि मैं मेरे तो उमर इतना ज्यादा अभी है नहीं बट अगर मैं बहुत पहले और भी पहले अगर सुरू कर देता मेरे पास अगर कोई mentor रहते तो और भी अच्छा होता साध मेर मेरे पास अभी जो assets है वो और भी ज्यादा होते हैं okay so मैं एक आपको mentor की तरह आपको जो है मदद करूंगा कि मेरा जितना भी experience है पासल का experience है वो आपका एक काम में आये और आपको कोई manipulate ना कर पाए क्योंकि बहुत दीन से मैं देख रहा हूं YouTube में बहुत manipulative videos आने लग गए हैं और tips देते हैं बहुत so आप tips से बचे knowledge ने और मेरे पास अगर आये तो सिर्फ knowledge के लिए कोई tips मैं देता नहीं सिर्फ सिखा देता हूं और कुछ चीज़े पहले recommend कर देता हूं बस कोई tips यहां पर नहीं मिलता तो मेरा और कुछ बोलना है नहीं ये कोर मार्केट में इंट्रेस्ट है और खुछ नहीं का स्टॉक मार्केट में इंट्रेस्ट है और नाइंटेन का कूर्स ले मैं guarantee से बोल सकते हों सब्सक्राइब आपको लगा बहुत अंडर्वेल्वट आपको जो कोर्स फोर्थाउजन का होना चाहिए वह कोर्स आपको 100 में मिल ओन हनडर्ड से भी कम मिल आपको तो यह अंडर्वेल्व आपको मिल गया आपको बात में पता चलेगा अने खुंदुरा में हिंदी दे कथा बोल्ला मार बाच्छी ना सबाइक आमी बोलती चाहिएबो यहतकों तर आमाँ भीटोड़े देखा जोन उत्तुन धन्नोबाद एबों जाड़ा आमार ओडियेंस आछे बेंगोली ओडियेंस एबों बेंगोली डा बाइरेट ओडियेंस सबाइक आमी बोलबो जे फाइनांसेल लिट्रेस्याम अदेर एडुकेज सिस्टेम में अनेक दरकार एबों आमी किछूटा आना चेश्टा कोड़छी जोतार आमी पारवो एबों सबारी शापर सुद्व एकटु दरकार थेंक्यू आतो खंदुरे आमार वीडियो टा देखार जुन्नो एबों हईता में रेगुलर्ली शॉट अतो छार्ते पारी ना सेजन्नो एई भावे एकटा लांग वीडियो कड़ार प्रचेस्टा कोल्ला जाते पूरों मेसेज डाम सबारी काचे पहुची दिते पारी तो एक उथा भूले में सबारी काचे भीडियो टा शेश कोड़ार अनुद्र रखबो थेंक्यू